लेकिन पहले बात कर लेते हैं इंडिया गठबंधन की मुंबई में होने वाली बैठक की। क्या 24 घंटे में मोदी के चैलेंजर का नाम सामने आ जाएगा? आखिर 2024 के चुनाव में मोदी के सामने कौन होगा? लेकिन इससे भी बड़ा सवाल यह कि आखिर प्रधानमंत्री उम्मीदवारी को लेकर विपक्ष में इतनी तकरार क्यों बढ़ गई है?
2024 के चुनाव के बाद जब बहुमत आती है तो राहुल जी प्रधानमंत्री।
आपके लिए पीएम पद का चेहरा कौन है?
मुझसे पूछेंगे मेरे लिए उद्धव जी है।
मैं तो चाहूंगी अरविंद केजरीवाल जी हो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार।
मैं चाहूंगी कि मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रधानमंत्री बने, वो काबिल हैं, इस लायक हैं, उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी है उन पर।
अभी ना एजेंडा तय हुआ, अभी ना झंडा तय हुआ, ना मैनिफेस्टो की चर्चा हुई, ना सीट शेयरिंग पर बात हुई, लेकिन विपक्ष का पीएम उम्मीदवार कौन होगा, इस पर इंडिया गठबंधन की पार्टियों में तकरार शुरू हो गई है। हर पार्टी के पास अपना पीएम कैंडिडेट है। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी को पीएम उम्मीदवार बता रहे हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से अरविंद केजरीवाल का नाम उछाला गया। समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव को पीएम उम्मीदवार देखना चाहती है, तो उद्धव वाली शिवसेना की ख्वाहिश है कि उद्धव ठाकरे विपक्ष के पीएम कैंडिडेट हों।
आपके लिए पीएम पद का चेहरा कौन है?
मुझसे पूछेंगे मेरे लिए उद्धव जी है, पर मैं यही कहूंगी तो आप ये समझ सकते हैं कि हम सब में इतना विश्वास है कि हमारे लीडर केपेबल हैं कि देश को चला सकें।
मैं तो चाहूंगी अरविंद केजरीवाल जी हो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार भी, और उसका तर्क है कि इतनी कमर तोड़ महंगाई में भी लगातार दिल्ली एक ऐसा राज्य है जो देश की राजधानी है, फिर भी सबसे कम महंगाई है दिल्ली में।
समाजवादी पार्टी की कार्यकर्ता हूं, मैं चाहूंगी कि मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रधानमंत्री बने, वो काबिल हैं, इस लायक हैं, उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी है उन पर। लेकिन निर्णय सभी का सामूहिक होगा और जो सबके लिए स्वीकार होगा वो उस कुर्सी पर बैठेगा।
तो हर पार्टी के पास अपना पीएम कैंडिडेट है और ये आलम तब है जबकि मुंबई में एक दिन बाद विपक्ष के गठबंधन इंडिया की बैठक होने वाली है। 2 दिन की इस बैठक में क्या क्या तय हो सकता है, जरा ये भी जान लीजिए। इंडिया का संयोजक, कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदस्य, सीट शेयरिंग पर बात, गठबंधन के मुद्दे, रैलियों की रूपरेखा, अन्य दलों को शामिल करने पर बात।
इन तमाम मुद्दों पर इंडिया गठबंधन मुंबई में 2 दिनों तक मंथन करेगा। इस मंथन में विपक्ष के 28 दल शामिल हो रहे हैं।
लेकिन मुद्दों या दूसरे सवालों पर चर्चा शुरू हो उससे पहले ही इंडिया गठबंधन के हर दल की ओर से अपने पीएम कैंडिडेट का नाम उछाल दिया गया है।
हालांकि बाद में आम आदमी पार्टी ने कह दिया कि केजरीवाल पीएम की रेस में नहीं है।
अरविंद केजरीवाल जी प्रधानमंत्री की रेस में बिल्कुल भी नहीं है। आम आदमी पार्टी INDIA Alliance से इसलिए जुड़ी है क्योंकि आज इंडिया को बचाने की ज़रूरत है।
तो दुहाई लोकतंत्र की दी जा रही है, लेकिन पीएम उम्मीदवार पर तकरार है। वैसे इन पार्टियों की अभी लोकसभा में हैसियत क्या है, जरा एक नजर इस पर डालते हैं। लोकसभा में कांग्रेस के 51 सांसद हैं, तृणमूल कांग्रेस के 23, जेडीयू के 16, शिवसेना उद्धव गुट के 7, एनसीपी शरद पवार गुट के 4, समाजवादी पार्टी के 3, आम आदमी पार्टी का 1 सांसद है।
सब साथ में आए, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये जो परसेप्शन बन रहा है लोगों में, वो इंडिया का बन रहा है। भारतीय जनता पार्टी की कार्य पद्धति जो है, उनका तत्वज्ञान, कार्य पद्धति, उनके खिलाफ लोग अब खड़े हो रहे हैं। ये फायदा है इसका।
तो राहुल गांधी जी इस रेस में कहां पर हैं?
नहीं, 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 ये हमारी जिम्मेदारी नहीं, हमारे स्वागत की जिम्मेदारी है हमारी।
इस बीच इंडिया गठबंधन में 2 और पार्टियां जुड़ गई हैं। इंडिया गठबंधन में दलों की संख्या अब 26 से बढ़कर 28 हो गई है। अकाली दल के इस गठबंधन के साथ आने पर सस्पेंस है। बीएसपी ने भी गठबंधन का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने तो बाकायदा ट्वीट करके एनडीए और इंडिया दोनों गठबंधनों पर हमला बोला और साफ किया कि उनकी पार्टी बीएसपी किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं होगी। कांग्रेस ने मायावती को इशारों में आगाह किया है।
अरे मैं तो कह चुका पहली बार कि जो उधर भी हैं और जो नहीं भी हैं कहीं, वो गठबंधन में शामिल होंगे। और अगर कोई तीसरा फ्रंट बनाएगा तो इन दोनों फ्रंट के बीच में चटनी बन जाएगा।
बहरहाल मुंबई में इंडिया गठबंधन का मंच सज चुका है। शहर भर में पोस्टर लगे हैं, सारी तैयारियां पूरी हो गईं। अब ज्यादा समय नहीं बचा जब ये पता चल सकता है कि साल 2024 के महासंग्राम में विपक्ष की ओर से मोदी का चैलेंजर कौन होगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP live app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।